नमस्कार दोस्तों, हमारे पास laptop repairing and testing tools का न्यू स्टॉक आया हुआ है। तो क्या क्या आया हुआ है आप लोग को दिखा देते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं हमारा hoki का SMD machine है, hoki eight double two, hoki आठ सौ बाईस। ये टू इन वन होता है, इसमें आपका आयरन भी होता है और आपका रिवर्क स्टेशन भी दिया रहता है, जो आप हॉटगन कहते हैं वो भी दिया रहता है। तो टू इन वन है ये और बहुत बेस्ट है। और ये जो आप ब्रांड देख रहे हैं और ये मॉडल नंबर जो hoki 822 है, ये आज से नहीं, मान के चलिए कि पिछले सात आठ साल से मार्केट में यूज में हो चला आ रहा है, है ना। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहीं पर हमारा एक आयरन भी है, soldering iron है ये। ये आपका hoki का है nine thirty eight D plus, nine thirty eight D plus है ना। डिजिटल में आता है ये, बहुत बढ़िया ये डिजिटल soldering iron होता है, है ना। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर एक और हमारे पास SMD है, जो कि सदाबहार SMD कह सकते हैं और हमेशा से यूज में आता है, hoki 122, hoki 122 का मॉडल है। तो ये आपका क्या है, सिंगल केबल और केबल आपका सोल्डरिंग स्टेशन है, है ना। देख सकते हैं SMD rework station hoki 122, इसमें आयरन नहीं आता, है ना, ये सिंगल है। वही hoki 822 जो है, इसके साथ क्या होता है, आयरन भी आता है, इसीलिए टू इन वन कहते हैं। और प्लस आप देख सकते हैं कि इन दोनों में एक बेसिक डिफरेंस क्या होता है मैं बता देता हूँ। hoki 822 में क्या है कि जो आपका एयर है वो एयर आपका हैंडल में ही होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं इसका हैंडल, तो एयर जो होता है, एयर का जो फ्लो होता है तो इसका हैंडल में होता है, जिसकी वजह से इसका जो यूनिट है सोल्डरिंग यूनिट, उसका साइज आपका छोटा होता है। वही अगर हम hoki 122 देखेंगे तो इसमें जो इसका एयर सिस्टम है वो आपका क्या है, मेन यूनिट के अंदर होता है, तो इसीलिए इसका साइज क्या होता है, थोड़ा सा बड़ा होता है, है ना। इसका साइज आपका थोड़ा सा हैवी हो जाता है, बड़ा हो जाता है। आ, हम निकाल के दिखा सकते हैं एक बार। हाँ। hoki 122 भी और 822 भी कि कैसा दिखेगा, है ना। तो एक आइडिया लग जाएगा ना कि साइज क्या होता है इसका। हाँ, ये hoki 122 का साइज होता है, साइज आपने देख लिया। और उसी तरह hoki 822 अगर हम निकालेंगे तो इसका साइज क्या होगा, हाँ ये तो समझ में आ गया, hoki 822 का साइज दिखा देखते हैं। और आप इसकी जो पैकेजिंग देखेंगे ना वो भी ज़बरदस्त होती है। hoki brand का कोई भी आप SMD लें, आयरन लें, इसकी पैकेजिंग बहुत बढ़िया आती है, है ना। ये एक्स्ट्रा पैकेजिंग रहती है, मार्केट से जो आता है, जो SMD वगैरह आयरन वगैरह, उसकी पैकिंग अच्छी नहीं होती, लेकिन इस ब्रांड का पैकिंग बहुत बढ़िया है। इसका जो बॉक्स होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। हाँ, एक हटा दीजिए, नीचे रख दीजिए।
चलिए बस साइज़ दिखना है, साइज़ का आइडिया चाहिए, है ना, बस। हाँ ये देखिए, ये स्मॉल साइज़ हो जाता है। तो उस हिसाब से क्या होता है, अगर आपके सेटअप में स्पेस कम हो तो आप hoki 822 को प्रेफर कर सकते हैं। बस ये ध्यान रखिएगा कि 122 के तुलना में ये थोड़ा सा कॉस्टली होता है। समझ में आ गया? चलिए अब इसको रख दीजिए आप। और ये आप हमारा देख रहे हैं hoki 938, ज़रा इसको भी दिखाओ कैसा दिखता है ये, लुक कैसा है इसका, क्या स्पेस लेता है ये। ये भी एक बहुत अच्छा आयरन होता है। और ये डिजिटल डिजिटल है, डिस्प्ले है इसके अंदर। एक तो आपका एनालॉग में आता है और एक डिजिटल में आता है, तो ये हमारा डिजिटल है। हाँ दिखा दीजिए, डब्बे को साइड कर दीजिए, फिर इसको हम हटा देंगे, बाद में रखेंगे, उसकी ज़रूरत नहीं, बस इसका साइज हमें दिखाना है कैसा दिखता है, है ना। देखिए ये हमारा होता है hoki 938, है ना, जो कि डिजिटल डिस्प्ले के साथ है। हटा दीजिए अब इसको। अब हम आते हैं मल्टीमीटर के ऊपर कि हमारे पास किस किस वैरायटी का मल्टीमीटर है। सबसे पहले आप ये दिखाइए मल्टीमीटर, ये मॉडल देख लीजिए, कौन सा मॉडल है ये, U T thirty three D plus unit का, है ना। ये पाम साइज का मल्टीमीटर होता है, दिखाइए मल्टीमीटर ये, है ना। मतलब स्टार्टिंग में अगर आप कहीं laptop repairing सीख रहे हैं तो ये आपके लिए बेस्ट मल्टीमीटर होता है। एनालॉग में डिजिटल में आता है, बस इसका जो आप देख लीजिए किस तरह का वर्किंग रहेगा। हाँ डिजिटल है, देख लीजिए, है ना, इस तरह का मीटर है ये, है ना। इसमें सारा का सारा आपको दे रखा है, यही इसका hoki U T thirty three D plus, है ना। चलिए और दूसरा मल्टीमीटर दिखाइए आप हमारा, ये यही यू टी का ये मॉडल देख रहे हैं, ये हमारा आता है थर्टी नाइन ए प्लस। ये साइज में बड़ा है, जो थर्टी थ्री डी प्लस है उससे ये साइज में बड़ा होता है, है ना। और ये भी आपका डिजिटल मल्टीमीटर, खास अब तो डिजिटल मल्टी मल्टीमीटर चलते हैं। इसका भी साइज एक बार दिखा दीजिए किस तरह का साइज आएगा, है ना। ये थोड़ा सा बड़ा होता है ये, तो कॉस्ट में भी उस हिसाब से चेंजेस आ जाता है। ये मान के चले कि जो थर्टी थ्री डी प्लस है वो सबसे सस्ता मीटर होता है हमारे पास, है ना। और कॉस्टली पे जाएंगे तो फिर तो सात हज़ार का भी मीटर हमारे पास है, है ना। ये देख ले, इसका साइज को आपको आइडिया लग गया होगा, ये हमारा है thirty nine A plus, correct, ठीक है। चलिए और अब आप दिखा दीजिए वो एटी नाइन एक्स जो है हमारे पास, एटी नाइन एक्स ये वाला, एटी नाइन एक्स, हाँ वो वाला। अब ये देखिए, ये आपका जो थर्टी नाइन ए प्लस देखा आपने, उससे भी बेस्ट क्वालिटी है, ठीक है। ये हमारा एटी नाइन एक्स है, इसमें दो मॉडल आते हैं, एक एक्स डी आता है और एक्स। चलिए देखो, देख लीजिए, ये आपका और भी बेस्ट क्वालिटी का मल्टीमीटर हो जाता है और काफ़ी रफ एंड टफ मल्टीमीटर है ये, देख सकते हैं आप इसके, है ना, इस तरह का मीटर हो गया। चलिए ठीक है, इसको रख दीजिए। और अपने पास क्या मीटर आए हैं, ये ब्लूटूथ वाला मीटर है ना, हाँ ये ब्लूटूथ वाला मीटर होता है। देखिए ये हमारा ब्लूटूथ मीटर होता है, hoki का आता है एम नाइन। ब्लूटूथ मीटर ऐसा है कि इसका जो इंटरफेस है आप ब्लूटूथ के जरिए अपने फ़ोन स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। और अगर आप देखेंगे तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये देखिए, ये ऑटो ऑटो पावर ऑफ का भी फीचर्स है इसमें और ऑटोमेटिक है इसमें। अगर आप देख सकते हैं, ये जैसे स्मार्ट मीटर का नाम सुना होगा, स्मार्ट मीटर की तरह भी वर्क करता है और आपका जो ऑटोमीटर होता है उसकी तरह भी वर्क करता है आपका। ब्लूटूथ मल्टीमीटर के नाम से फेमस है ये। चलिए ठीक है, और एक छोटा वाला मीटर होगा अपने पास, है ना, है ना, ये भी ऑटो रेंज में आता है। देखिए ये भी हमारा ऑटो रेंज में, ये आपका क्या hoki one zero one, hoki one zero one, थोड़ा सा साइज छोटा है। अगर आप कंपैरिजन करेंगे इन दोनों मीटर में, है ना, तो रेट का तो फ़र्क है। ये जो आप देख रहे हैं, जो हमारा hoki एम नाइन है, ये साइज में बड़ा है, इसका जो स्क्रीन है वो भी आपको ज़्यादा बड़ा है। और उसकी तुलना में अगर हम देखेंगे hoki वन ज़ीरो वन का, इसका साइज छोटा होता है, है ना। लेकिन दोनों में क्या है, दोनों आपके ऑटो रेंज मीटर है, ये दोनों ऑटो रेंज मीटर हो जाते हैं। और वो इससे पहले जो आपने मीटर देखा वो हमारे क्या बोलते हैं उसको, मैनुअल रेंज, है ना। तो चलिए मीटर हमारा हो गया। और क्या हमारे पास आया जरा दिखाइएगा। अब हम आते हैं, हमारे पास ये फ्लक्स आया हुआ है, हंड्रेड एम एल का फ्लक्स होता है। ये फ्लक्स दिखाइएगा, हाँ ये देख सकते हैं, फ्लक्स होता है, hoki में फ्लक्स होता है। फ्लक्स आपका सोल्डिंग डिसोल्डिंग में कोई अगर आईसी हटा रहे हैं, निकाल रहे हैं, तो खास करके अगर सॉलिड टाइप का कंपोनेंट्स है तो उसमें आप फ्लक्स का यूज कर सकते हैं। और अगर एसएमडी कंपोनेंट्स होता है तो फिर हम क्या करते हैं, पेस्ट यूज करते हैं। तो ये आपका फ्लक्स है, ध्यान रखिएगा ये लिक्विड है, ये हमारा हंड्रेड एम एल का लिक्विड है। और ध्यान रखिएगा फ्लक्स आईपीए नहीं है। आईपीए में क्या होता है कि आईपीए को आप क्लीनिंग पर्पज के लिए यूज करते हो, बट इसको आप सोल्डिंग पर्पज के लिए यूज करते हो, सोल्डिंग डिसोल्डिंग पर्पज के लिए आप इसका यूज करते हो, है ना। तो इस बात का ध्यान रखना है आपको। चलिए नेक्स्ट आप दिखाइए हमारा ये जो है, हाँ ये देख लीजिए, ये आपका स्क्रू ड्राइवर का सेट होता है, आरडीआर का होता है, नंबर नाइन वन सिक्स सेवन। इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का ये भी आपका स्क्रू ड्राइवर सेट है। टोटल कितने आते हैं इसमें, टोटल इसमें कितने हैं, कहीं दे दे रखा है, sixty seven, sixty seven bit आते हैं आपको इसमें। अगर आप मैकबुक को लेकर के चल रहे हैं तो मैकबुक के लिए बहुत बेस्ट है। साथ ही साथ अगर आप इसमें देखेंगे जो आपके हिंज वगैरह होते हैं ना, उसको भी लूज करने का ऑप्शन दिया रहता है इसमें, उस तरह के बिट दिए रहते हैं कि हम इसके हिंजेस को भी यूज कर सकते हैं। इसको खोल सकते हैं क्या हम?
हाँ। रुक जाइए।
दिखाइए इसको कट करके।
एक सेकंड रुक जाइए।
इसको ओपन करिएगा, देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा ये स्क्रू ड्राइवर सेट होता है। इसमें आप देख सकते हैं मैग्नेटाइजर भी दे रखा है आपको, की रिंग्स भी दे रखे हैं आपको, ट्वीजर्स भी आते हैं, ओपनर्स भी आते हैं। और ये देखिए इसका मेन यूनिट है ना, टोटल 67 बिट के आते हैं और काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्वालिटी के बिट्स होते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि आपका हिंज वगैरह को टाइट करने के लिए, लूज करने के लिए वो भी बिट यहाँ पर दे रखा है और ये अकॉर्डिंगली आपको छोटा बड़ा कर सकते हैं। चलिए इसको नेक्स्ट हमारे पास क्या आया है, हाँ इसको ले लीजिए। हाँ ये आप देख सकते हैं हमारा एमटेक फ्लक्स होता है। अगर आप सोल्डिंग डिसोल्डिंग पर्पज के लिए जाते हैं तो एमटेक एक बार ऊपर उठाइएगा इसको, किसी एक को। ये आपका हाँ N C five five nine S M ये है और ये देख सकते हैं, और ये सोल्डिंग पर्पज के लिए, डिसोल्डिंग पर्पज के लिए हम यूज करते हैं। इसके अलावा एक और फ्लक्स होता है हमारे पास, रखिए उसको, और ये वाला फ्लक्स ले लीजिए, है ना। ये फ्लक्स देखिए, ये आपको काफ़ी हाई क्वालिटी का फ्लक्स होता है और हैलोजन फ्री फ्लक्स होता है। ये अगर आप देखेंगे यहाँ पर दे रखा है, आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए हैलोजन फ्री, मतलब इसमें से स्मोक आपका बहुत कम आएगा। मतलब स्मोक जो होता है, जैसे इसको आप यूज करेंगे तो इसमें से स्मोक आएगा, बट इसमें से स्मोक नहीं आएगा। लेकिन अगर आप प्राइस का डिफरेंस देखोगे तो ये मान के चलेगा कि थ्री टाइम्स ज़्यादा प्राइस होता है इसका। ये भी आपका N C five five nine A S M है, है ना, ये भी आपका सेम है, वही है N C five five nine A S M, but दोनों में फ़र्क क्या हो जाता है कि इस ये आपका हैलोजन फ्री है, इसमें लेस स्मोक होता है, इसमें आपका ज़्यादा स्मोक होता है। देखिए और क्या है, एक ये यूएसबी केबल दिखाइएगा, और ये देखिए यूएसबी केबल्स, ये शॉर्ट यूएसबी केबल्स होते हैं स्पेशल प्रोग्रामर्स के लिए। अगर आपका कोई भी प्रोग्रामर हो तो प्रोग्रामर में आप चाहते हैं कि जो डाटा इंटरफेस हो, रीड राइट अच्छे से हो, स्पीडली हो, तो आपको क्या होता है, छोटा सा केबल लगाना पड़ता है यूएसबी के लिए, है ना। यूएस यूएसबी इंटरफेस केबल छोटा सा लगाना होता है, तो उसके लिए हम ये प्रेफर करते हैं कि आप ये ले सकते हैं। चलिए ठीक है, और क्या आया हुआ है, हाँ ये जंपर वायर्स होते हैं आपको, ये जंपर वायर्स होते हैं, कहीं भी आपको जंपर करना हो तो आप इसे जंपर वायर का यूज कर सकते हैं, है ना। चलिए और दिखाइए, हम्म, और इसका पूरा सेट दिखाइए, पूरा सेट। ये आपका इलेक्ट्रॉनिक स्क्रू ड्राइवर होता है। हाँ ओपन करिए, ये इलेक्ट्रॉनिक स्क्रू ड्राइवर है, स्पेशली ये लैपटॉप के लिए, ध्यान रखिएगा, स्पेशली लैपटॉप के लिए होता है ये। ओपन हो जाएगा वहीं से। और फिलहाल इसमें जो पैकिंग में क्या आ रहा है, जो आता है वो हम देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इसमें चार तरह के बिट्स आ रहे हैं, देख रहे हैं आप। लैपटॉप ओपन करने के लिए ही आपको चार तरह के इसके बिट्स आ रहे हैं। और एक बार ये आयरन दिखाइएगा कैसा दिखता है, है ना।
देखिए बिल्कुल न्यू लुक में है, अच्छी क्वालिटी में है ये आपको। और इसका जो एस एम पी एस होता है वो सेपरेट है। एस एम पी एस इसका दिखाएगा, ये इसका एस एम पी एस है, ये इसका एस एम पी एस दिखाएगा। हम्म, हाँ ये इसका एस एम पी एस है, ओपन करिए उसको। हम्म, ये इसका एस एम पी एस होता है, है ना, ये इसका मेन एस एम पी एस हो गया, जिसमें कि आपको ये ऑटोमेटिक इलेक्ट्रॉनिक स्क्रू ड्राइवर है, इसको आपको यूज करना है। इधर बैक साइड, बैक साइड, इधर इधर, हाँ ये देखिए इसमें क्या दे रखा है कि एट ए टाइम आप दो हैंडल यूज कर सकते हो, है ना। तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक स्क्रू ड्राइवर है वो इसी के साथ यूज में आएगा। इलेक्ट्रॉनिक स्क्रू ड्राइवर को पावर देने के लिए एस एम पी एस का यूज किया जाता है। H D S thirty nine model है, hoki का है आपको ये। और ये भी बहुत बेस्ट क्वालिटी का इलेक्ट्रॉनिक स्क्रू ड्राइवर है, है ना, जो कि हम कह सकते हैं ये हमारा एसी से ऑपरेट होता है, बाद में के एस एम पी एस दे रखा है जो कि आगे आपको डी सी देगा। तो ये रफ एंड टफ कह सकते हैं, मतलब कह सकते हैं कि बहुत जल्दी नहीं ख़राब होता। इस तरह के स्क्रू ड्राइवर जो होते हैं जल्दी नहीं ख़राब होते। एक आपने सुना होगा बैटरी ऑपरेटेड स्क्रू ड्राइवर, तो बैटरी ऑपरेटेड स्क्रू ड्राइवर जो होते हैं उनका कोई गारंटी वारंटी नहीं, कुछ नहीं कह सकते कब ख़राब हो जाए। बट हमने पर्सनली इसको यूज किया हुआ है। एक बार आप परचेज कर लोगे तो वो सफिशिएंट होता है, काफ़ी लॉन्ग लाइफ होती है इस तरह के स्क्रू ड्राइवर्स की, ठीक है ना। अब इसको हम रख सकते हैं। हाँ तो ये भी देखिए हमारे पास स्टॉक्स में है, काफ़ी सारे आए हैं। ये तो जितना इस डेस्क पे आ सकता था उतना मैंने यहाँ पे रखा है, उतना आपको मैं दिखा रहा हूँ। चलिए ले लीजिए। हाँ ये देखिए डीएसओ के प्रॉब होते हैं, ये एक्स्ट्रा प्रॉब होता है। अगर आपके साथ जो डीएसओ आता है उसके साथ तो ऐसे दो प्रॉब मिलते ही हैं। अगर वो प्रॉब किसी वजह से ख़राब हो जाए तो आप ये प्रॉब भी परचेज कर सकते हो, है ना। अच्छी क्वालिटी के प्रॉप्स होते हैं ये, है ना। इसकी पैकिंग देख के ही आपको आइडिया लग गया होगा। इसके साथ इसका बुकलेट भी है, तो अच्छी क्वालिटी के प्रॉप्स हैं। बस दिखाना नहीं है, समझ में आ गया इतना, है ना। चलिए अब ये दिखाइएगा, हाँ ये दिखा दीजिए। ये हमारा C H three forty one programmers होता है। आप अगर कह सकते हैं कि सबसे सस्ता प्रोग्रामर, सबसे सस्ता प्रोग्रामर यही है, है ना। ये सबसे सस्ता प्रोग्रामर है और बहुत यूजफुल प्रोग्रामर है। हर किसी के पास बैकअप के तौर पे एक तो होना ही चाहिए। जो आपका मेन प्रोग्रामर है, कभी अगर वो धोखा दे जाए तो ये प्रोग्रामर आपका बहुत सारा काम निकाल देगा। इवन आप 1.8 भी प्रोग्राम करना चाहते हैं, 1.8 वोल्ट के बायोस, तो वो भी ये प्रोग्राम कर सकता है, जो कि अदर्स आपको नहीं कर पाते, ये कर लेता है, ठीक है ना। तो ये सबसे सस्ता प्रोग्रामर है, तो बैकअप के तौर पे एक होना चाहिए। उसके अलावा आप देख सकते हैं ये, ये आपका बीजीए फ्लक्स पेस्ट होता है, है ना। जैसे कि ये पेस्ट है आपका, उसी तरह ये भी पेस्ट है, बट थोड़ा सा हाई क्वालिटी का हो जाता है, कॉस्टली हो जाता है इसकी तुलना में। और ये इंजेक्शन सिरिंज के साथ आप देख सकते हैं, ये आपका इंजेक्शन सिरिंज के साथ आता है।
क्या है? आर एल का फोर टू ज़ीरो है ना? बी जी फ्लक्स पेस्ट चलिए। अब ये डिसोल्डिंग वायर दिखा दीजिए। हाँ ये देखिए, ये आपका बिल्कुल एक निकाल के दिखा सकते हैं ये।
हम्म।
बिल्कुल ओरिजिनल जेनुअन डिसोल्डिंग वायर है। जैसे अगर आप बीजीए मशीन का यूज़ करते हैं तो इस तरह के डिसोल्डिंग वायर्स आप यूज़ कर सकते हैं, है ना। बहुत बढ़िया डिसोल्डिंग वायर होता है, थोड़ा सा कॉस्टली होता है। एक तो डिसोल्डिंग वायर का पूरा का पूरा बंडल भी आता है, है ना। इसके अलावा ये जो देख रहे हैं सेपरेट है, एक एक निकालिएगा, निकल जाएगा एक। हाँ देखिए इतना सा होता है डिसोल्डिंग वायर आपका, है ना। गुटविक कहते हैं इसको। टू एम एम का है ये, और लेंथ इसकी क्या है, one point five M metre की, वन पॉइंट फाइव मीटर की लेंथ है, और इसकी जो चौड़ाई होती है वो टू एम एम की होती है।
five
चलिए और क्या अपने पास दिखाइए, रख दीजिए उसको, बाद में कर देंगे, है ना। और ये आपका ट्वीजर सेट होता है, है ना। ट्वीजर सेट्स और भी है हमारे पास, वो भी दिखाऊंगा। ये ट्वीजर सेट्स होता है, है ना। ये five in one tweezer set है आपको, ठीक है। और साथ ही साथ ये देख सकते हैं आपका आयरन पैड होता है, एक निकाल के दिखाइए आयरन पैड एक। हाँ ये देखिए एक ये आयरन पैड होता है, इसी तरह की पैकेजिंग है, है ना। कई बार इस तरह की पैकेजिंग नहीं भी होती है तो सिंगल हम ऐसे सेंड करते हैं। तो ये आयरन पैड जो होता है और अच्छी क्वालिटी का आयरन पैड है, है ना। जो आप इसको पानी के साथ यूज करेंगे तो ये काफ़ी फुल के मोटा हो जाता है, तो अच्छी क्वालिटी का आयरन पैड है ये। चलिए ठीक है, हाँ ये दिखाइएगा अपना ये। हाँ अब ये देखिए, ये यूएसबी टेस्टर, टाइप सी टेस्टर आप कहते हैं ना, तो ये टू इन वन है, ये टाइप सी भी है और यूएसबी भी है। यूएसबी 2.0 3.0 जो होता है, इसको निकाल के दिखाइए एक बार, एक बार निकाल के दिखाइए। हाँ ये देखिए, ये आपका टेस्टर है, यूएसबी डिजिटल टेस्टर। ये टाइप सी भी है और यूएसबी भी है। इसमें इनपुट का भी ऑप्शन है, आउटपुट का भी ऑप्शन है, देख सकते हैं आप, है ना। टाइप सी के लिए भी इनपुट का ऑप्शन है, आउटपुट का ऑप्शन है, टू इन वन है आपका। उसी तरह अगर आप केबल और केबल टाइप सी टेस्टर में जाते हैं, ये वाला, ये वाला निकालिएगा, दिखाइए। हाँ ये देखिए, ये ओनली टाइप सी टेस्टर, निकाल के दिखाइए इसको। तो ये आपका इसमें काम आ जाता है कि अगर आपके पास कोई टाइप सी का लैपटॉप्स होता है तो आपका वो कहते हैं ना फाइव वोल्ट से ट्वेंटी वोल्ट बूस्ट हुआ कि नहीं हुआ, वो आपको इस पर नज़र आ जाएगा। ये इतना कैपेबल होता है कि फाइव वोल्ट से ट्वेंटी वोल्ट बूस्ट हुआ कि नहीं हुआ, वो आपको पता चल जाएगा। तो ये भी अपने पास होना चाहिए। अगर टाइप सी का लैपटॉप आपके पास आता है तो उसके लिए आप ये देख सकते हैं। और ये डिजिटल के डिस्प्ले के साथ है, एक बार दिखाइएगा, ये डिजिटल डिस्प्ले के साथ है है ना। और किसी वीडियो में मैं आपको पूरा इसका डिस्प्ले वगैरह भी दिखाऊंगा। ये डिजिटल डिस्प्ले के साथ आता है। तो ये दो आइटम्स हैं हमारे पास टाइप सी टेस्टर को लेकर के। एक तो आपका ये सिंगल टाइप सी है और दूसरा ये जो आपने देखा है ना, ये हमारा टू इन वन है, टाइप सी भी और यूएसबी भी है। चलिए ठीक है। और हमारे पास देखिए क्या है, हाँ ये दिखाइएगा, ये हाँ निकाल के दिखाइए, ये क्या है, दिखाते हैं, देखते हैं। हाँ ये आप देखते हैं केबल सेट है आपका, क्रोकोडाइल क्लिप जो होता है, देखिए क्रोकोडाइल वाला केबल जो होता है जो डीसी मशीन के साथ यूज में आता है, अच्छी क्वालिटी वाला। एक तो देखिए डीसी मशीन के साथ आता है, अगर क्यूजेई वगैरह का डीसी मशीन लेते हैं तो उसके साथ आता है, बाकी कोराट का डीसी मशीन लेंगे तो उसके साथ ये नहीं आता है ना। hoki का डीसी मशीन लेते तो उसके साथ आता है, लेकिन ये आपका एक्स्ट्रा है, अगर वो ख़राब हो जाए, वायर टूट जाए तो एक्स्ट्रा अच्छी क्वालिटी में आप देख सकते हैं, अच्छी क्वालिटी का है, तो इसलिए थोड़ा सा कॉस्टली होता है, है ना। इसका जो क्लिप देखेंगे तो वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, है ना। तो ये भी आप परचेज कर सकते हैं, रख दीजिए इसको। अब अपना क्या है, ये थर्मल पेस्ट दिखाइए, है ना। ये थर्मल पेस्ट है आपका, थर्मल ग्रीस आप देख सकते हैं ये, है ना। तो गर्मी में भी इसकी ज़रूरत पड़ती है, काफ़ी ज़रूरत पड़ती है इसकी। और ये भी अच्छी क्वालिटी का, आप बोलेंगे लो क्वालिटी का, तो देखिए ना लो क्वालिटी बोल सकते हैं ना काफ़ी कॉस्टली कह सकते हैं। मतलब हम जो यहाँ पर जो भी आइटम्स रखते हैं ना, वो मान के चलिए कि मीडियम रेंज का रखते हैं, ना तो ज़्यादा महंगा होगा ना तो बहुत सस्ता होगा। बहुत सस्ता में तो फिर ये तो दस रुपये का भी आता है। अगर आप बहुत सस्ते में जाएंगे, सेम चीज़ आपको डुप्लीकेट आप मार्केट में जाइएगा तो दस रुपये का भी मिलता है ये। चलिए ठीक है, और इधर कुछ रह गया है ना, हाँ ये दिखा दीजिए। ये आप देख सकते हैं, ये एस के टाइप बिट होता है, है ना। अगर आपके पास नाइन थर्टी सिक्स सीरीज का, फाइव थर्टी सिक्स सीरीज का, नाइन थर्टी एट सीरीज का soldering iron स्टेशन है तो उसके साथ इस तरह के सेपरेट बिट का आप यूज कर सकते हो। ये लेना पड़ता है आपको। ये एस के टाइप है, इसमें काफ़ी तरह के आते हैं, के टाइप भी आते हैं, आई टाइप भी आते हैं, थ्री सी टाइप के भी आते हैं। तो ये आपका क्या है, एस के टाइप का जो सबसे कॉस्टली बिट होता है वो आपका एस के टाइप ही होता है। बाकी सारे नॉर्मल होते हैं, बट ये एस के टाइप का जो बिट होता है वो कॉस्टली होता है, ठीक है ना, क्योंकि इसको बनाने में थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत लगता है। चलिए और इसको रखिए और दिखाइए क्या था, ये ट्वीजर्स दिखाइए और क्या क्या ट्वीजर्स है, एक साथ ले लीजिए सारे ट्वीजर्स को, है ना। हाँ उसी पर रखिए ना, ट्वीजर्स को रखिए, क्या क्या ट्वीजर्स हैं। हाँ ऐसे कर लीजिए, हाँ सारे ट्वीजर्स को रख लीजिए एक साथ, पता चलेगा ना क्या क्या ट्वीजर्स आए हैं। अलग अलग टाइप के जो ट्वीजर्स हैं अपने पास वो रख लीजिए। चलिए आप ये देख सकते हैं, ये आपका लॉन्ग ट्वीजर्स है, बैंड में भी है और आपका स्ट्रेट में भी है। ये सनशाइन का है। और वहीं आप देख सकते हैं ये हमारा एस थ्री ट्वीजर होता है सस्ते में। ये आपका जे वाई डी ट्वीजर होता है, जिसको कि मैं छः छः ट्वीजर कहता हूँ, है ना। तो ये जे वाई डी ट्वीजर हो गया। और और दिखाओ वो बैंड ट्वीजर, ये आप देख सकते हैं, ये भी आपका बैंड ट्वीजर होता है टी डब्ल्यू सेवन, है ना। तो देखिए अब क्या है ना कि ये वाला जो ट्वीजर देख रहे हैं जे वाई डी का है, तो जे वाई डी का है तो ये थोड़ा सस्ता होगा, लेकिन अगर आप ये hoki में जाएंगे, है ना, देखिए यहाँ पर भी सेम एक एक ये दिखाना, ये दिखाओ, ये दिखाओ, छोड़ो, हाँ इसको रखें, इन दोनों को एक साथ दिखाइए, इसको और इसको, है ना। और एक बार इसको निकाल के दिखाइएगा, हाँ इसको निकालिएगा। चलिए अभी आप देखिए, आप अगर देखेंगे ये ट्वीजर और ये ट्वीजर जे वाई डी दोनों आपको ये देखने में तो एक जैसा लग रहा है, लेकिन अगर हम क्वालिटी की बात करेंगे ना तो hoki का मच बेटर है। अगर आप इसको यूज करेंगे ना तो आपको पता चलेगा hoki का जो है वो काफ़ी बेहतर होता है जे वाई डी की तुलना में। लेकिन अगर देखने में देखेंगे तो सेम मॉडल है, सब कुछ सेम है। इसको अगर इस साइड पलटिए, इस साइड, है ना, देखिए ये क्या है आपका, इसका टी डब्ल्यू इलेवन है और ये आपका क्या है जे वाई डी, ये भी इलेवन ही होगा ना, एक सेकंड, ये एस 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 ए है, है ना। देखने में एक जैसा है बट क्वालिटी का फ़र्क हो जाता है। जब आप यूज करते हैं तो पता चलता है आपको क्या क्वालिटी होती है आपकी, है ना। उसी तरह ये hoki का है, तो ये hoki एच के इलेवन है और वहीं पर आप देखेंगे ये हमारा एच टी इलेवन है। तो अगर hoki का है तो वो आपका बेस्ट क्वालिटी का होगा, ये ध्यान में रखिएगा। hoki का कोई भी आइटम्स आप लेंगे तो थोड़ा सा बाकी ब्रांड की तुलना में थोड़ा कॉस्टली होता है, लेकिन क्वालिटी उसकी बढ़िया होती है hoki की, जो भी कहिए, है ना। लेकिन आपको कॉस्टली पड़ेगा, ये ध्यान रखना आपको। और ये दिखाइएगा ये क्या है आपका, ये आपका डबल हेडेड ब्रश है। जैसे आपका बोर्ड पे अगर आप मान के चलिए कोई कोरोजन वगैरह आ जाता है तो कोरोजन को आप इससे हटा सकते हो, है ना। तो देख सकते हैं, जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने इससे पहले के काफ़ी पहले के वीडियो में मैंने आपको बताया था कोरोजन को कैसे रिमूव करना है, तो उसमें इसी तरह का ब्रश का यूज किया जाता है, है ना। तो ये वो वाले ब्रश हो जाते हैं। और दिखाइए क्या है अपने पास, एक ये वायर कटर है ना, हाँ, और ये अपना वायर कटर होता है, रिलाइफ का वायर कटर है, है ना। वायर कटर या वायर निपर्स जो भी बोल लीजिए आप, है ना। क्या है, कटर है कि निपर्स है, दिखाइएगा। वायर को कट करने वाला है ना ये, क्या क्या लेके आते हैं मेरे को ध्यान में। ये वायर कटर है आपका, देख सकते हैं ये वायर कटर है, है ना। वायर वगैरह को कटने के, काटने के लिए आप इसका यूज कर सकते हो। चलिए ठीक है। और ये दिखाइए आप, ये जो अपना ये आया है, आ, ये आपका लेंस का सेट है, आप देख सकते हैं। इसमें निकालिए ना, लेंस को निकालिएगा, निकालिएगा। इसके साथ आपको क्लॉथ भी दिया हुआ है, बस एक निकाल लीजिए ना, हाँ सर सारे निकाल लीजिए, सारे निकाल लीजिए। एक बार यूज करना भी देख लेंगे ना कैसे यूज होगा। चलिए हाँ रखिए इसको, यहीं पे रखिए ना, यहाँ रखिए ना, यहाँ रखिए। हाँ ये क्लॉथ्स आते हैं हाँ। और ये देख सकते हैं आप, हर क्वालिटी का आपको ये लेंस दे रखा है अलग अलग डायमीटर में है और बेस्ट क्वालिटी का है। आप अगर मार्केट में इससे पहले आपको इस तरह का नज़र नहीं आएगा, एक बार उठाइए इसको। इसके पीछे बैक साइड में जाइए, बैक साइड में जाइए, बैक साइड का ये हटाइए ना, आप हैंडल हटाइए ना, इधर इधर इधर, इसको हटाइए, हाँ इसको हटाइए, हाँ इसको पुल करिए, पुल करिए, ऊपर पुल करिए, हो जाएगा। नहीं हो रहा है, केवल केवल उसको प्लास्टिक को, केवल प्लास्टिक को करना है पुल, हाँ। अच्छा ये निकल गया। अच्छा इसमें इस तरह का सेल होता है, देखिए इसमें इस तरह का सेल है, है ना। चलिए एक बार इसको यूज करके दिखाइए, इसको हटाइए नहीं, ये हट जाएगा। तो ये देखिए आप देखेंगे, हाँ ये अच्छा, इसको लाइट इस तरह से है, इसको ये आप दो बार पुश करिएगा, लाइट दिखाते हुए हमारी मेरी तरफ दिखाइए, कैमरे की तरफ दिखाइए, हाँ एक बार पुश करिए, फिर एक बार पुश करिए। तो आप देख सकते हैं इसमें दो मोड है, इसको आप डिम भी कर सकते हो, है ना, दो मोड में आप लाइट को ऑपरेट कर सकते हो। और इसको निकालिएगा, आप इसको निकालिए, निकल जाएगा, हाँ निकल जाता है, इसको पुश करेंगे तो निकल जाएगा, हाँ। और ये लगा दीजिए, हाँ ये लग भी जाएगा। अब इस तरह देखिए ये थ्री इन वन हो जाता है आपका, इस तरह देखेंगे आपका थ्री इन वन हो जाता है, नीचे ही रखिए इसको, है ना, ये थ्री इन वन हो जाता है। तो ये आपका एक लेटेस्ट मॉडल आया हुआ है। अगर आपको हैंड मैग्नीफायर चाहिए तो आप ये भी ले सकते हैं, ठीक है। चलिए हो गया। और क्या अपने पास है अभी यहाँ पर टेबल पे? अच्छा ये स्क्रू ड्राइवर सेट दिखाइए ये वाले। अब यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर सेट में जाएंगे तो आप देखिए ये नैंच, नैंच के स्क्रू ड्राइवर्स आते हैं। ये आ, दो तरह का हमारे पास नैंच का है। हाँ, ये लेफ्ट साइड वाला जो देख रहे हैं ये ट्वेंटी टू वन है, और ये राइट साइड वाला जो वाइट कलर में दिख रहा है ये ट्वेंटी एट इन वन है। एक बार इसको निकाल सकते हैं हम, निकालिए ना। तो ये देखिए ये आपका नैंच है ट्वेंटी टू इन वन, और ये नैंच आप देख रहे हैं ये ट्वेंटी एट इन वन है। दोनों को एक बार निकालिएगा और इसमें से बेस्ट क्वालिटी का और कॉस्टली कौन सा है वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये ट्वेंटी टू वन जो अगर देखेंगे तो ये कॉस्टली है, क्वालिटी वाइज भी ये थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग फील हो रहा है और ये कॉस्टली है। वहीं अगर ट्वेंटी एट वन देखें हम, ट्वेंटी एट इन वन, तो आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी एट इन वन है, मतलब ये जो बिट है टोटल इसके ट्वेंटी एट है और इसमें जो देख रहे हैं हम टोटल ट्वेंटी टू है, बट इसकी क्वालिटी मच बेटर है। और ये देखेंगे ये भी बेस्ट है, ऐसी बात नहीं है, अगर नैंच आपको मिल जाए तो नैंच बेहतर ही होते हैं, है ना, क्वालिटी वाइज। तो नैंच के भी ये दो तरह के स्क्रू ड्राइवर सेट है हमारे पास, है ना। तो ये कुल मिला के हमने ये देखा। और, और एक स्क्रू ड्राइवर सेट हमारा ये जैकमी का होता है, है ना, जैकमी का होता है Z M eight one six nine. हाँ इसको भी ओपन करके दिखाइए ना।
निकालेगा इसको। हम्म, देखिए ये निकाला। अच्छा पहले इसको लगाइए, एक बार लगाइए। इसका लगाने का सिस्टम देखिए, पुश किया तो लग गया, और फिर एक बार पुश करेंगे ये आपका अनलॉक हो जाएगा। और ये दिखाइए, ये भी आपका है एक सेट, इसको बैक साइड में भी होगा। और इसका हैंडल देख लीजिए, बहुत प्यारा सा हैंडल है और स्लिम हैंडल होता है इसका। इसका जो हैंडल होता है स्लिम हैंडल होता है, है ना। ये भी आपको मार्केट में काफ़ी ज़्यादा परचेज किया जाता है। तो हमारे पास ये स्क्रू ड्राइवर सेट्स हो गए। तो मतलब आप देख सकते हैं स्क्रू ड्राइवर सेट के अगर हम देखें तो हमारे पास ये आर डी आर वाला भी एक स्क्रू ड्राइवर सेट है पूरा का पूरा। आप ये नेंच देखेंगे twenty two in one, twenty eight in one, है ना। ये रहा आपका twenty eight in one, twenty two in one, और ये आपका जेड एम जैकमी का eight one six nine model, है ना। तो इस तरह के चार पांच ऑप्शंस आपको स्क्रू ड्राइवर में, स्क्रू ड्राइवर के जो सेट्स होते हैं उसमें आपको मिल जाएंगे, और सिंगल वाले लेंगे तो वो भी मिल जाते हैं, है ना। तो आगे मैं वीडियो में आपको और भी दिखा रहा हूँ और क्या-क्या हमारे पास आइटम्स आए हुए हैं। अब ये लास्ट इस रूम में है, ये हमारा ग्लव्स है। ग्लव्स देख लीजिए, ये एस टी ग्लव्स होता है ये। अगर आपके सेटअप पे अर्थिंग की प्रॉब्लम है तो भी आप ये यूज कर सकते हैं। बेसिकली उसी के लिए होता है, अगर अर्थिंग की प्रॉब्लम है तो ये वाले ग्लव्स ज़रूरी हो जाते हैं आपके लिए, है ना। तो ये आपका एक ग्लव्स होता है, ये एस टी ग्लव्स होता है, है ना। तो इस रूम में आपको मैंने दिखाया कि ये सब हमारे सेटअप में ये सब आइटम्स अभी नई न्यू स्टॉक में आए हैं। और अभी आपको दूसरे रूम में ले जाके मैं दिखाऊंगा कि वहाँ पर भी बहुत सारे स्टॉक्स पड़े हुए हैं जो कि अभी लेटेस्ट आए हैं, उसमें क्या-क्या आए हैं वो मैं आपको अभी बताता हूँ। चलिए ये देख सकते हैं हमारे पास एक डी सी बिट आया है। डी सी बिट दिखाना, ये डी सी बिट का पूरा सेट है, इसको निकाल के दिखाइए। ये 49 इन वन है, ये 49 इन वन है। मार्केट से जो आप लेते हैं वो 47 रहता है, 47 का सेट रहता है, बट ये आपका 49 का सेट है। जो इसका सबसे इम्पोर्टेंट होता है वो देख लीजिए, इसमें ये आता है, एक ये वाला सेट आएगा। ये तो ट्रेडिशनल पुराने ओल्ड लैपटॉप्स के लिए होते हैं, लेकिन अगर आप न्यू लैपटॉप्स के लिए जाएंगे तो ये सेट्स देखिए आपका, जो हम कहते हैं ना आईडी वाला सेट, ये आईडी वाला सेट होता है। Dell big, HP big, HP mini, Dell mini, एक तो ये आ जाता है इसके साथ। उसके साथ ये देखिए लेनोवो का जो होता है यूएसबी टाइप वो आ जाता है। और ये जो आप देख रहे हैं ये आपका आसूस का है, आसूस का बिग है और एक आसूस का मिनी भी होगा, दिखाना, इसमें आसूस मिनी है वो वाला, है ना, आसूस का एक मिनी, हाँ ये इसको रखिएगा, ये आसूस का मिनी है, आप देख सकते हैं। ये फोर आसूस जो है और ये, ये वाला मतलब ये वाला जो देख रहे हैं आपका एक आसूस के लिए आता है बिग टाइप का और एक आसूस का मिनी टाइप का, ये एक्स्ट्रा हो जाता है इसमें। और बाकी एक ये फर्जी टाइप सी, इसको मैं फर्जी टाइप सी बोलता हूँ, देख लीजिए, इसका कोई काम नहीं होता वैसे, बाद बाकी सेट्स में आता है। और ये एप्पल का है आपका, है ना। तो टोटल मिला के फोर्टी नाइन का सेट्स होता है ये। चलिए और आगे आते हैं हम, और क्या हमारे पास दिखाओ। हाँ ये दिखाइए, हाँ वाटर जो है ये आपका आईपीए है, क्लीनिंग पर्पज के लिए जो आईपीए होता है, मैकेनिक का आईपीए है आपका। और बेस्ट क्वालिटी का आईपीए है, 850 ग्राम इसका होता है, है ना। लिखा भी है क्लीनिंग पीसीबी बोर्ड, है ना। और ये आप देख सकते हैं टीन के डब्बे में आता है, है ना, टीन के डब्बे में आता है, तो इसको कुरियर करना भी आसान होता है, ईजी होता है, है ना। मतलब ये जाएगा भी तो मान के चलिए कि वन किलो के डायमेंशन में कुरियर होता है, अगर एक अकेला डब्बा भी आप मंगाते हो तो, है ना। चलिए और दिखाइएगा क्या है, हो गया, रख दीजिए इसको। और एक ये आपका आयरन होता है टी टू फोर्टी फाइव। एक मैंने आपको दिखाया था पहले कि टी ट्वेल्व था ना हमारा, टी ट्वेल्व डी प्लस था, डी प्लस था, वो वाला भी ये दिखा दीजिए, ये वाला था ना, एक ये था टी ट्वेल्व डी प्लस आपको मैंने दिखाया था पहले, है ना, ये वाला सेट्स।
T twelve D plus.
और ये क्या है आपका T forty, T two forty five है, है ना, कॉस्टली होता है ये। और इसकी जो बिट्स होती हैं, बिट्स दिखाइएगा किस तरह का इसका बिट आता है। हाँ ये निकालिएगा, ये इसका सेपरेट बिट होता है जो कि अलग से लेना पड़ता है। ये हमारे पास एसके टाइप में और ये बैंड में है, बैंड टाइप में है आपको, तो ये सेपरेट होता है, अलग से लेना पड़ता है, ये इसके साथ नहीं आता। इसके साथ जो आता है वो आपका आई टाइप का होता है। और वही अगर आप, हाँ ये देख सकते हैं इस टाइप का इसके साथ आता है, प्लस ये अगर मंगवाना है तो ये एक्स्ट्रा में आपको लेना पड़ेगा। और ये जो आप देख रहे हैं ना, ये टी ट्वेल्व का होता है। दोनों के बिट में फ़र्क होता है, अगर आप देखेंगे ना दोनों के बिट में फ़र्क है। जैसे कि एक्स्ट्रा में आप देख सकते हैं, ये भी एक्स्ट्रा में लेना पड़ता है। ये आपका, हाँ ये दिख रहा है आपको, लंबा सा होता है। T T twelve D plus में तो ये आपका यूज में आता है, लेकिन टी फोर्टी फाइव में इसका यूज होता है। चलिए, और ये क्या है, ये आपका, ये तो हमने दिखा दिया पहले, ये वाला दिखाएगा, ये हमने दिखाया नहीं ना। बीजीए पेस्ट एक और हमारे पास है, आप देख सकते हैं कि दो तरह के बीजीए पेस्ट होते हैं, ये वाले इंजेक्शन वाले, छोड़ दें। ये देखिए, ये आपका आर एल का फोर ट्वेंटी टू है और एक है हेलोजन फ्री है। इसमें आप देख सकते हैं हेलोजन फ्री है, स्वास्थ्य के लिए ठीक है ये। ये जाएंगे तो थोड़ा सा स्मोक ज़्यादा आता है इसमें, तो ये उस हिसाब से थोड़ा सस्ता भी होता है, है ना। कंपनी सेम है और मॉडल का फ़र्क है। ये आपका आर एल फोर ट्वेंटी है, ये थोड़ा सस्ता होता है। वही अगर आप ये वाला मंगाएंगे फोर ट्वेंटी टू एस तो ये कॉस्टली होगा, क्योंकि ये हेलोजन फ्री है और ये इंजेक्शन टाइप में है। तो इससे क्या होता है कि आप अगर ये वाला पेस्ट लेते हो ना तो आपके पेस्ट की बर्बादी नहीं होती, हवा नहीं लगता है तो ख़राब नहीं होता है। चलिए, हाँ ये तो मैट है हमारा, मैट भी हमारे पास मिल जाता है। ये ब्लू मैट देख रहे हैं आपको, है ना, ये E S D blue mat होता है, ये भी आपको मिल जाएगा हमारे पास, ये भी हमारे पास आया हुआ है। अच्छा एक ये दिखाइएगा, हाँ, इसको हटा दीजिए, ये क्या है? हाँ इसको दिखाइए क्या है, इसको निकाल के दिखाइए एक बार। ये आपका लैंप है, ये आपका लैंप है जो कि मैग्नेटिक्स होता है, मैग्नेटिक लैंप होता है। निकालिए एक बार मैग्नेटिक लैंप इसको। आ, कैसे यूज होता है देखिए आपको बताता हूँ मैं। हाँ ये देख सकते हैं, ये है। हाँ, इसको एक बार प्लग करके दिखाइए इसका कैसा लाइटिंग है और कैसे यूज करेंगे वो आपको मैं दिखाता हूँ अभी। हाँ पहले इसका लाइट दिखा दीजिए। हाँ देखिए ये इस तरह का इसका लाइट है, इसको डाउन करो। हाँ ये इस तरह करके देखें ना, बैंड कर सकते हैं आप। और रही बात इसको फिक्स करने की, तो देखिए फिक्स कैसे करते हैं वो मैं दिखाता हूँ आपको। आ जाओ। फिक्स इस तरह होगा, जैसे कि मान लीजिए ये एसएमडी है, है ना, इस एसएमडी के ऊपर ही ये देखिए इस तरह करके आप फिक्स कर सकते हैं। और काफ़ी स्ट्रॉन्ग इसका मैग्नेट्स है, इस तरह करके फिक्स कर सकते हैं। और जब आपको लाइट की जरूरत पड़ेगी आप लाइट उस हिसाब से यूज कर सकते हैं। देख रहे हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो ये एक मैग्नेटिक एलईडी लैंप है। चलिए इसको रख दीजिए। और ये ट्वीजर दिखाएगा, और ये देख सकते हैं ये ये भी ट्वीजर्स होते हैं हमारे पास। इसको निकाल के दिखाओ ट्वीजर्स को। ये आपका कॉस्टली मान के चले कि सबसे कॉस्टली ट्वीजर है ये। आप अगर इसको देखेंगे, निकालिए, हाँ निकालिए निकालिए, दिखाइए। देखिए ये काफ़ी कॉस्टली ट्वीजर है। बात आ जाती है कौन अफोर्ड करता है, निकाल के दिखाओ उसका। हम्म, ये बैंड टाइप में होता है, ये भी आपको मिल जाता है बैंड टाइप में, और दूसरा वाला जो है स्ट्रेट टाइप में है। तो ये काफ़ी कॉस्टली ट्वीजर होता है। इसको निकालिए डीएसओ अपना, अभी रहने दीजिए इसको। हाँ इसको डीएसओ, ये हमारा डीएसओ है। डीएसओ निकाल के दिखा दीजिए। ये डीएसओ आपका यूनिट का निकाल के दिखाइए इसको। ये मॉडल कौन सा है दिखा देता हूँ आपको मैं, निकालना। हाँ ये वाला मॉडल होता है। हाँ ये आप यूनिट का U T D two one zero two C X plus जो आपका लेटेस्ट मॉडल आ रहा है, है ना, ये भी आप आ, हमारे पास आया हुआ है।
आप देख सकते हैं ये मॉडल है आपका, जो मतलब बजट बजट डीएसओ जो कहते हैं ना मतलब कह सकते हो सबसे सस्ता डीएसओ यही होता है।
बजट फ्रेंडली
बहुत बढ़िया डीएसओ तो नहीं बोल सकते हैं इसको, है ना, क्योंकि बहुत बढ़िया के रेंज पे जाएँगे तो फिर साठ सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार रुपये तक का रेंज में जाएँगे या उससे भी आगे एक लाख के रेंज में जाएँगे तो बहुत बढ़िया डीएसओ। हाँ, काम चलाने के लिए जो इंडिया में सबसे ज़्यादा बिकता है ब्रांड आपका यूनिट का ही रहता है और ये सस्ता डीएसओ होता है। तो ये मॉडल है two one zero two C X plus, है ना, ये ले सकते हैं, है ना। बजट में ये सब मतलब कह सकते हैं कि बढ़िया डीएसओ है, है ना। और ये तो हमने दिखाई दिया था। और क्या है हमारे पास आया हुआ को, हाँ डीसी मशीन। ये डीसी मशीन आप देख सकते हैं, korad का हमारा फाइव ampere DC machine है। इसका ये, ये देखिए korad का है, कैसा इसका लुक है वो तो आप देख सकते हैं। setup पे मैं दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए setup पे लगा हुआ है। ये ऑन होता है क्या ये? अच्छा नीचे से ऑफ होगा। तो ये korad का आपका नीचे से ऑन ऑफ है इसका, यहाँ से भी ऑन ऑफ है और ये यहाँ से भी ऑन ऑफ हो सकता है। तो ये आप देख सकते हैं, ये korad का आपका फाइव एम्पियर का ट्रांसफार्मर बेस्ड है ना। एक तो S M P S based होता है, ये ट्रांसफार्मर बेस्ड आपका डीसी power supply है। तो ये हमारे setup पे लगा हुआ है। तो यही सब चीज़ें थी जो कि हमारे पास, और कुछ आया हुआ है क्या हमारे पास इसके अलावा, है ना, इतना सामान आया हुआ है, है ना।
अभी अब बॉक्स में होगा।
तो ये आपको मैंने दिखाया कि ये क्या-क्या आइटम्स हमारे पास आए हुए हैं अभी स्टॉक में, है ना। कल ही ये आइटम्स आए हैं सारे स्टॉक्स में, मतलब इसमें सब में जो जो था एक एक सैंपल मैंने यहाँ पे रख के आपको दिखा दिया है। बाकी हमने स्टॉक में रख रखा है, हमारे पास होता है काफ़ी चीज़ों का स्टॉक, है ना। जो स्टॉक में हमारे पास होता है वही हम सेल भी करते हैं, जो स्टॉक में नहीं होता उसको हम मना कर देते हैं कि भैया ये हमारे पास नहीं है, है ना। ऐसा हिसाब नहीं होता है कि हम आप हमें ऑर्डर दोगे, हम मार्केट में जाएंगे, मार्केट से ला के परचेज करेंगे, ऐसा नहीं है। अच्छा, यहाँ पर डीएसओ के बारे में आपको बताना था मेरे को कि अगर आप ये डीएसओ लेते हैं ना, तो डीएसओ के साथ क्या होता है, हाँ वैसे तो आप मार्केट में किसी से भी डीएसओ लीजिए तो इस डीएसओ पे कोई वारंटी नहीं है, है ना। इस डीएसओ पे कोई वारंटी ना, आप किसी से भी ले लो, बट हम अपनी तरफ से सेवन डेज का वारंटी देते हैं, प्लस जो इसका बेसिक सेटिंग्स का जो वीडियोज होता है वो भी प्रोवाइड करते हैं। तो इससे क्या होता है कि अगर आपको डीएसओ यूज करना नहीं भी आता है तो एक बार बेसिक सेटिंग्स कैसे होता है डीएसओ से, है ना, किस तरह हम वोल्टेज चेक करते हैं, किस तरह हम क्लॉक चेक करते हैं, तो उन सब चीज़ों का आपको वीडियो जो होता है जो कि beginners को चाहिए होता है वो हम प्रोवाइड करते हैं। प्लस सेवन डेज तक हम इस पर वारंटी भी आपको देते हैं। वैसे तो देखिए ख़राब होने वाली चीज़ नहीं होती है, क्योंकि होता क्या है ना कि डीएसओ जो हम सेल करते हैं तो हम पहले ही, जैसे हमारे पास जो भी डीएसओ होते हैं ना, तो हम क्या करते हैं कि डीएसओ को हम टेस्टिंग में ले लेते हैं।
है ना। हमारे खुद के सेटअप पे दो दिन तक डीएसओ चलता है, हर फंक्शन इसमें चेक हो जाता है, है ना। उसके बाद हम इसको पैक करके साइड कर देते हैं कि हाँ ये फुल्ली टेस्टेड है, क्योंकि फॉल्टी अगर होना होगा ना तो स्टार्टिंग में हो जाएगा। अगर आप मार्केट से डीएसओ लेते हैं तो क्या होता है, या फिर मंगवाते भी हैं तो क्या होता है कि केवल पावर एक बार ऑन ऑफ करके देख लिया जाता है और उसके बाद पैक करके आपको दे दिया जाता है, या कुरियर से मंगवाते हैं तो उस तरह दे दिया जाता है। लेकिन हमारे पास वो सिस्टम नहीं है। हम हर डीएसओ को मैंने बताया कि कम से कम दो दिन तो खुद अपने पास एक तरह से समझ लो कि यूज कर लेते हैं, देख लेते हैं कि सारे फंक्शन इसके टेस्टेड है कि नहीं, सारे फंक्शन काम कर रहे कि नहीं, उसके बाद ही हम इसको आगे किसी को देते हैं। तो ये सब सामान आया हुआ था हमारे पास स्टॉक में, तो आगे अगर आपको मंगवाना हो तो मंगवा सकते हैं। हमारे पास सीओडी फैसिलिटी भी है, सीओडी चार्ज एक्स्ट्रा देंगे तो सीओडी फैसिलिटी भी आपको मिल जाएगी, है ना। तो सीओडी उन्हीं के लिए है जो हमें जानते नहीं है, जो हमें जानते हैं उनके लिए सीओडी नहीं है। अगर आपको ट्रस्ट इशू है तो आप सीओडी पेज पे भी मंगा सकते हैं, एक बार स्टार्टिंग में, एक बार, बार बार नहीं, है ना। शुरू में एक बार आप ट्रस्ट बनाने के लिए आप एक बार सीओडी में मंगा सकते हैं। और जो पहले से रेगुलर मंगवा रहे हैं उनको तो सीओडी की ज़रूरत ही नहीं, उनको पता है कि हाँ हम कैसा देते हैं, क्या देते हैं। तो कुल मिला के यही था आज का वीडियो, जिसमें कि आपको हमने दिखाया कि जो लैपटॉप के टेस्टिंग एंड Repairing Tools होते हैं, जिसके कि Repairing में बार बार ज़रूरत पड़ती है, है ना, तो वो सारे के सारे टेस्टिंग एंड Repairing Tools आपको मैंने इस वीडियो में दिखाए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।